नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको half स्वेटर का बहुत ही खूबसूरत सा स्वेटर का डिज़ाइन बनाने के लिए बताऊंगी। ये डिज़ाइन आप half स्वेटर में दीजिए, बड़ों के, बच्चों के, ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। इसे आप दो कलर में दे दीजिए, इसे आप एक कलर में भी दे सकते हैं, ये बहुत ही खूबसूरत बनता है। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं।
सबसे पहले देखिए, आप अपने सिलाई पर अपने स्वेटर के अनुसार फंदा डाल लीजिए। जितना फंदा की आपको आवश्यकता है उतना फंदा डाल लीजिए और फंदा डालने के बाद आप बॉर्डर बना लीजिए। हम यहाँ पर उल्टा बना करके आपको डिज़ाइन बताने जा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए, हम थोड़ा सा बॉर्डर के लिए जगह पे उल्टा बना लिए हैं और अब हम आपको ये डिज़ाइन बताएंगे। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हम यहाँ पर देखिए दूसरा कलर के धागा को ऐड कर लिए हैं। और अब देखिए यहाँ पर हम जो बुनाई करेंगे तो इस तरह से सीधा से बुनेंगे और इस पर एक दो दो बार लपेट के इसको हम निकाल लेंगे, फिर इसको गिरा देंगे। फिर देखिए यहाँ पर दूसरा फंदा में, फिर देखिए यहाँ पर ऐसे फंदा में डालेंगे सिलाई को और जो धागा से हम बना रहे हैं इससे हम एक दो दो बार इस तरह से लपेट के इसको निकाल लेंगे। फिर देखिए ऐसे दो बार लपेटे, फिर इसको निकाल लिए, इस फंदा को गिरा देंगे। फिर देखिए एक दो दो बार लपेटे, इसको निकाल लिए और इस फंदा को गिरा देंगे। तो इस तरह से देखिए हम पूरी सिलाई में इसी तरह से दो बार लपेट के हम इसको बनाएंगे। देखिए दो बार लपेटेंगे और इसको गिराते जाएंगे। फिर देखिए दो बार लपेटेंगे और इसको गिराते जाएंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई में बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई उसी तरह से बना लिए हैं और अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। तो उल्टा के तरफ से देखिए कैसे बनाएंगे। अब देखिए यहाँ एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदा को इस तरह से उतार लेंगे और इस सिलाई पर फिर पांचों फंदा को इस तरह से चढ़ा लेंगे और पांच फंदा में देखिए इस तरह से बनाएंगे। यहाँ पर हम एक फंदा बना लेंगे, फिर धागा को पीछे करेंगे और इस पर हम इसको हम इधर से घुमाएंगे, देखिए ऐसे घुमा करके और फिर एक फंदा बनाएंगे। देखिए ऐसे तीन फंदा हो गया। फिर इसको ऐसे घुमाएंगे, आगे ले आएंगे और फिर एक बार इसको फिर से बना देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा दो चार पाँच, पाँच का पाँच फंदा हो गया। अब इस पांचों फंदा को ऐसे गिरा देंगे और इसको हम टाइट कर लेंगे। फिर देखिए पांच फंदा को उतारेंगे, एक दो तीन चार और एक पाँच। अब पांचों फंदा को इस सलाई पर चढ़ाएंगे और इस पर से फिर से बनाएंगे। देखिए ऐसे एक, फिर हम इसको एक बार फिर से ऐसे घुमा के आगे की ओर ले आएंगे। फिर इस पर हम एक बनाएंगे, तीन हो गया। फिर इस तरह से घुमा के आगे ले आएंगे और फिर इस पर हम एक फंदा बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा पांच फंदा हो जाएगा। अब हम इसको ऐसे गिरा देंगे, देखिए इस तरह। इसी तरह से हम पूरी सिलाई में बनाएंगे। दो तीन चार पाँच, पांच फंदा को उतार लेंगे, पांचों फंदा को इस सिलाई पे चढ़ाएंगे और इससे हम फिर से एक फंदा बुनेंगे, देखिए इस तरह। और फिर इसको हम फिर से धागा को इस तरह सिलाई पे लपेट के आगे की ओर ले आएंगे और फिर से इस पे हम एक फंदा बनाएंगे, देखिए इस तरह। फिर धागा को लपेट के फिर से आगे की ओर ले आएंगे, फिर एक फंदा बना लेंगे, पांच फंदा हो गया। अब इस पांचों फंदा को गिरा देंगे। तो इस तरह से देखिए हम जितना भी फंदा है सबको हम इसी तरह से पांच पांच फंदा करके उतारते जाएंगे। चार पाँच, पांच फंदा लेना है तो पांच फंदा ले लिए। अब इसको हम पांचों फंदा को बनाएंगे इस तरह, दो तीन चार और एक, पांच फंदा बना लिए। फिर इस पांचों को गिरा देंगे। फिर देखिए एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से हम पूरी सिलाई में बनाते जाएंगे और ये बहुत ही खूबसूरत सा डिजाइन बनेगा। तो देखिए इस तरह से बना करके आप पूरी सिलाई बना लीजिए। तो हम यहाँ पर पूरी सिलाई बना लेते हैं। तीन, ये फूल हम बता दिए, ये पांच फंदा हो गया यहाँ। अब हम पूरी सिलाई इस तरह से बना लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पर हमारा पूरा बन गया है और अब ये लास्ट का पांच फंदा है, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांचों फंदा को हम उतार लेंगे और इसको हम सबको इस सिलाई पर चढ़ा करके और इस पांचों को फिर से उसी तरह से पांच फंदा बना देंगे। दो, तीन और दो, पाँच, पांच फंदा हो गया। अब इसको हम गिरा देंगे। तो देखिए ये हमारा पूरा सिलाई इस तरह से बन जाएगा। अब देखिए हम पूरा सिलाई बना लिए हैं और अब हम बनाएंगे सीधा के तरफ से। तो ये हमारा सीधा के तरफ से है और सीधा के तरफ से हम सभी फंदा को अब एक एक करके पूरा सीधा से बुन देंगे। देखिए इस तरह से अलग-अलग करके सभी फंदा को सीधा बुन देंगे। पांच फंदा हो गया। फिर इसको यहाँ से लेंगे, फिर यहाँ पर पांच फंदा बुनेंगे। तो देखिए इस तरह से हम पूरी सिलाई में पूरा सिलाई को बना लेंगे। देखिए हम सीधा के तरफ से यहाँ पर पूरी सिलाई बना लिए हैं और उल्टा के तरफ से हम पूरी सिलाई फिर उल्टा बनाएंगे। तो यहाँ पर पहला फंदा को उतार लेंगे और पूरी सिलाई को उल्टा से बुन देंगे। इस तरह हम पूरी सिलाई उल्टा बना लेंगे। तो हम पूरी सिलाई बना लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारा पूरा फूल बन गया है और अब हम इसी तरह जैसे हम इसको बनाए हैं उसी तरह हम ब्लैक से फिर से बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम पहला फंदा को इस तरह से एक दो दो बार लपेट के उतार लेंगे। फिर इसी तरह हम पूरी सिलाई में दो दो बार लपेट करके उतारते जाएंगे। एक दो दो बार लपेटेंगे और इसको निकाल लेंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई में दो बार लपेट के निकालते जाएंगे। तो हम पूरी सिलाई बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा पूरा सिलाई बन गया है और अब हम उल्टा के तरफ से बनाएंगे। तो उल्टा के तरफ से देखिए पहले हम क्या किए थे, पांच फंदा को पहले पांच फंदा को उतार के सीधा हम बनाते गए थे, दो दो चार एक पांच फंदा। लेकिन इस बार जो है हम यहाँ पर तीन फंदा को पहले बना लेंगे और उसके बाद से पांच फंदा को हम लेंगे। तो पहले यहाँ पर हम तीन फंदा को एक दो तीन, तीन फंदा का हम इस तरह से तीन फंदा बनाएंगे।
देखिए एक, फिर ऐसे घुमा के और इसको हम बना लिए। तो ये तीन फंदा का तीन फंदा उतार लेंगे पहले, उसके बाद से यहाँ पर हम पांच फंदा लेंगे, एक दो तीन चार और एक पाँच। इस बार पांच फंदा यहाँ से लेंगे और पांच फंदा का यहाँ पर पांच फंदा बनाएंगे। तो इस तरह से हम पांच फंदा बना लेंगे और इसको हम गिरा देंगे। तो इस तरह से हम पूरी सिलाई में बना लेंगे, जैसे कि हम इस पे बनाए थे। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और पूरा डिजाइन भी बन गया है। तो देखिए ये हमारा half स्वेटर का बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन, मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.